गुड मॉर्निंग क्लास, मैं आपका साइंस टीचर, पहचान तो गए होंगे, अभय पटेल। आज आपको सीबीएसई का कुछ ऐसे फंडे बताने वाला हूँ, ठीक है, जो सीबीएसई बोलता है ये बच्चों को जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है क्लास। मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल MERI PADHAI में। MERI PADHAI मतलब आपकी पढ़ाई, अपनी पढ़ाई, ठीक है, स्वागत करता हूँ, वेलकम। फिर से आपसे निवेदन है, प्लीज़ आप लोग सेफ रहो, सुरक्षित रहो, घर पर रहो और देश का ध्यान रखो और पेरेंट्स का भी ध्यान रखो, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे सीबीएसई के कुछ ऐसे गेसेस क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप यहीं से पढ़ते हुए चलोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट आगे तक के लिए रहेगा। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए हैं, उन्होंने पूछे हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, तो आज हम आपके लेके आए हैं। बहुत सारा सर्च करने के बाद हमने सीबीएसई के गेसेस क्वेश्चन उठाए हैं आज आपको, ठीक है। ये कंप्लीट करने के बाद फिर तभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ, नेक्स्ट चैप्टर पे आ पाएंगे, जब हम आपको सारी चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर कर देंगे। आपको पता है बिना क्लियर किए हुए मैं आगे नहीं बढ़ता हूँ, ठीक है। तो आज हम बात करते हैं लाइट चैप्टर में जो गैसेस क्वेश्चन होते हैं सीबीएसई के, उसकी बात करते हैं। तो देखो इसमें दिया हुआ है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, give an example to show that the path of light is always straight and never curve. आपको एक एग्जाम्पल बताना है, ठीक है, वो बताना है क्या कि लाइट का पाथ हमेशा स्ट्रेट क्यों होता है, कर्व क्यों नहीं होता है, ये बताना है। सो थिंक करो, उसके बाद हम आपको आंसर बताते हैं, जैसा कि इसमें भी दे रखा है व्यू आंसर। ले चलते हैं आपको व्यू आंसर पे, लेकिन उससे पहले आप गेस करो क्या ये सही है। आज हम टेन क्वेश्चन की बात करेंगे, टेन क्वेश्चन आपको समझाएंगे, ठीक है क्लास। सो आप आई होप आपने फाइंड आउट कर लिया होगा। So let's come to view answer. देखिए, light emitted by a torch light and light emitted from the headlights of a vehicle, ठीक है, इसलिए वो स्ट्रेट होती है ना कि कर्व होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा हुआ है the bouncing of light by any smooth surface like mirror is called. कोई भी लाइट अगर मिरर पड़ने के बाद, ठीक है, रिफ्लेक्ट होती है स्मूथ सरफेस से, तो उसको क्या बोलते हैं आप बताइए। मैंने बता चुका हूँ लेक्चर में, ठीक है, उसी लेक्चर के ये क्वेश्चन आंसर हैं जो कि सीबीएसई ने दिए हुए हैं, ठीक है। हम सॉल्व करते हैं इसको, आप ट्राई कर लो एक बार, तो ठीक है। Let's come to the view answer again. तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, हमने आपको बताया है, ठीक है। तो उसमें तो बाउंसिंग बैक होता है, और ये सारे क्वेश्चंस आपको as a one word note भी करने हैं, ठीक है क्लास। उसके बाद आगे आ जाओ, what is image of an object. Class में आपको एक बात बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपको as a one word note करने हैं अपनी नोटबुक में। What is image of an object. कोई, और मैंने बताया था इमेज के बारे में भी, वर्चुअल कब होती है, रियल कब होती है, इमेज क्या होती है। तो ठीक है, आप सोच लो एक बार, देख लो, आई होप आपको पता चल गया होगा, आपने ढूंढ लिया होगा। फिर भी हम आपको ले चलते हैं व्यू आंसर पे। देखिए, due to the reflection of light the impression of object form in a mirror is called image of the object. वही देखो, मैंने रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में बताया था कि अगर सन इस तरफ है ठीक है, उसकी लाइट रेज नॉर्मल पड़ रही है इंसिडेंट पॉइंट पे तो रिफ्लेक्ट होकर उधर जाएगी, तो हम उसकी इमेज ही तो देखते हैं सन की। देखो ये याद करो, मुझे बताई थी, अगर थोड़ा बहुत एंगल इधर उधर होगा तो इमेज अच्छी नहीं बनेगी। तो वही कॉन्सेप्ट है, what is image of an object, यानी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का पूरा प्रोसेस है, वही जो आपको एंगल बन रहा होगा, ठीक है, देखना उसमें आप पहला लेक्चर देखना, उसमें आपको समझ में आएगा मेरे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं as the distance of the object from the mirror increase the distance of the image also increase, true और फॉल्स। इसमें इस क्वेश्चन का मतलब समझें पहले आप। As the distance of the object from the mirror, ये बोला गया है कि जितनी डिस्टेंस, जैसे आप ये समझ लो आप शीशे के सामने खड़े हो तो आपकी और शीशे के बीच की जितनी डिस्टेंस होती है और जो इमेज बन रही है, ठीक, आपकी जो शीशे में इमेज बन रही है दोस्तों, जो इमेज और शीशे तक की जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, ट्रू है कि फॉल्स है, ठीक। इसमें लिखा हुआ है कि ऑल्सो इंक्रीज, तो ये सही है कि गलत है, आप सोचो। यानी आपके शीशे तक की डिस्टेंस और फिर से शीशे से शीशे के अंदर जहां आपकी इमेज बन रही है डिस्टेंस सेम होती है या इंक्रीज होती है। तो आई होप आपने आंसर देख लिया होगा, समझ लिया होगा, तो आप बिल्कुल सही है, आपने आंसर सही माना, वो डिस्टेंस भी इंक्रीज होगी, यानी जिस जितनी डिस्टेंस इधर होगी उतनी डिस्टेंस उधर होगी, ठीक है क्लास। ओके, नेक्स्ट पे आते हैं आप हम, नेक्स्ट टॉपिक आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो आपका है placing a mirror near lights and table lamps reflect the light over a larger area and makes the room appear brighter, true और फॉल्स। बहुत इजी है, बहुत अच्छे से आप कर पाओगे और बहुत अच्छा समझ में आने वाला। देखो placing a mirror near light, मतलब एक लाइट कैंडल जल रही है, हमने उसके बगल में मिरर रख दिया, and table lamps reflect the light over large area, और उससे बाद क्या होगा, जो अब देखो रोशनी उसे पड़ेगी और वो पूरे में क्या कर देगी, रिफ्लेक्ट कर देगी। भाई रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट वाला प्रोसेस, मान लो एक कैंडल है, हमने शीशा रख दिया, हम लोग नहीं करते थे कि बाहर किसी खड़े हो जाते थे तो शीशे जैसे धूप से उसे चमकाते थे शीशा, बस बस सही पकड़े, वही कॉन्सेप्ट है आपका। तो आंसर इसका होगा ट्रू, यस बिल्कुल सही है। हमने देखो जो किया है हमने वो हमने थ्योरी में पढ़ा है, वो मैंने आपको पढ़ाया, वही समझा रहा हूँ। देखो कितना मज़ा आने वाला है, ठीक है। अब भाई बात समझ, भाई शीशे से चमकाने वाला, भाई तुम्हारा चेहरा दिख रहा है, घड़ी स्कूल में क्या करते थे, घड़ी से टीचर पढ़ा रहा है तो कोई मतलब नहीं है, बहुत से पूरे क्लास भर में जो है इधर उधर कर, लेकिन ये नहीं तब पता था कि it is a process of reflection of light. देखो कितना अच्छी चीज़ बता रहा हूँ मैं, ठीक है, आप समझ में आया, ओके वेरी गुड। नेक्स्ट पे आते हैं question number six, image that can be capture on screen are called, मतलब जो इमेज कैप स्क्रीन पे कैप्चर की जाती है उसको क्या बोलते हैं, वर्चुअल इमेज, ठीक है। वो कौन सी होती है, वर्चुअल इमेज होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Ravi is looking in a mirror, his right hand will appear to be at dash in its image in the mirror. मतलब ये बात है यहाँ पे कि रवि जो है वो मिरर की तरफ देख रहा है, his right hand will appear to be at in its image in the mirror, ठीक है। अब देखो रवि जो है वो मिरर की तरफ देख रहा है, his right hand will appear to be at, अब बताना है उसका राइट हैंड मिरर में जब देखेगा तो किधर होगा, यानी जब मिरर में अपनी इमेज हम देखेंगे तो हमारा राइट हैंड किधर हो। देखो तो हम सबसे अच्छी बात कि मैंने आपको ये सारी चीज़ प्रैक्टिकल एक इमेज भेजी थी जिसमें बच्चा क्या कर रहा था, हाँ उठा रहा था ऐसे करके, एक हाँ उठा रहा, देखना उस इमेज को, वो जब देखोगे तुमको अपने आप आंसर मिल जाएगा। तो देखो वो प्रैक्टिकल हुआ, ये थ्योरी बन गई। अब आ रहा समझ में, देखो हाँ यही मैं बता रहा हूँ, आप ऐसे ही समझ में आएगा तभी मज़ा आने वाला है। तो इसका मतलब आंसर तुम्हारा हो जाएगा लेफ्ट हैंड। अगर हम राइट हैंड उठाते हैं तो उधर लेफ्ट दिखाई देगा और लेफ्ट उठाते हैं राइट दिखाई देगा। देखो हमने एक इमेज भी भेजी थी, ठीक है, फिर से भेज देंगे, आप देख लेना अच्छे से, भेजी थी इमेज। तो जितना मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं अपने सब्जेक्ट में पढ़ा रहा हूँ, बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूँ, बस आप देखते जाओ, समझते जाओ और बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है। बस क्योंकि मैं बहुत अच्छे समझा रहा हूँ और ये सिनेरियो मैंने पहले से बना रखा है आपके माइंड में, लेक्चर दिया, थ्योरी दी, पिक्चर दी, पिक्चर से थ्योरी को कोरिलेट करवाया, अब उनका जो है समराइज पोर्शन यानी वन वर्ड दे रहे जो आपके एकदम कैच करेगा, खटाखट कैच करेगा वो चीज़, ठीक है। ये चीज़ समझने के लिए, समझाने के लिए आपको मज़ा आता है, मुझे पढ़ाने में मज़ा आता है, ठीक है। अपने बच्चों का ध्यान रखता हूँ और आप अच्छे से पढ़ें। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों ने पूछा भी था कमेंट बॉक्स में, ठीक है, और वैसे नॉर्मली पूछा था कि why the word ambulance is painted left right inverse on the vehicle. ये बोला गया था कि एम्बुलेंस में जो एम्बुलेंस लिखा होता है गाड़ी में, वो इन्वर्स कैसे क्यों लिखा होता है, ठीक है, वो देख लो। तो आंसर क्या होता है, देखो जैसे हम शीशा, हम गाड़ी चार पहिए गाड़ी चलाते हैं, ठीक, तो बगल में शीशा लगा रहता है, ठीक, उसमें क्या होता है, पीछे वाली चीज़ उल्टी दिखाई देती है, उल्टी इन द सेंस, देखो आंसर बताते हैं, so that when the driver of a vehicle in front looks into his rear view, यानी साइड वाले मिरर में, can read ambulance return quickly. जो वो एम्बुलेंस उल्टी लिखी होती है वो मिरर में देखेंगे तो वो हमको सीधी दिखाई देगी, इसलिए ऐसा लिखा होता है। समझ में आया क्यों? क्योंकि एम्बुलेंस कहीं भीड़ भाड़ इलाके में है, समझ में आ रही है कि एम्बुलेंस है तो वो ईजिली वे में उसको जाने दे। ये चीज़ ध्यान रखना बच्चों, एम्बुलेंस को कभी आप रोकोगे नहीं, हमेशा रास्ता दोगे। हो सकता है कोई नेसेसरी आदमी उसमें जा रहा हो, उसको आप जाने देना, ये चीज़ ध्यान रखना, ऐसे ही देश बच पाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं द इमेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, the image form by plane mirror is, plane mirror से इमेज कैसे फॉर्म होती है या क्या होती है, सेम साइज एज द जैसा ऑब्जेक्ट होता है वैसे ही बनेगी, लेफ्ट राइट इन्वर्टेड होगी, इरेक्ट मतलब सीधी होगी, वर्चुअल मतलब हाँ है कि नहीं है, यही है कि वह नहीं है, ऐसे करके जैसे पानी, पानी वाले तालाब में सामने खड़े हो जाओ, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं, यार ये कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं हूँ कि नहीं हूँ, अगर मैं होता भी हूँ तभी वो धुंधा धुंधा दिखाई देता, ठीक है। तो हम आंसर देखते हैं, आंसर है हमारा ऑल ऑफ दीज, यस। अगर हम image form by plane mirror होगी वो सेम साइज की होगी ऑब्जेक्ट के, लेफ्ट राइट इन्वर्टेड भी होगी, इरेक्ट भी होगी, वर्चुअल भी होगी, ठीक है क्लास। ये आपको, आपको यहाँ पर टेंथ तक क्वेश्चन जो है करने हैं, ठीक है। आपको ये टेंथ क्वेश्चन वन वर्ड में करने हैं। टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, State the principle used in creating a mirror, principle of reflection. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, name the mirror having curve reflecting surface, वो है स्फेरिकल मिरर। हमने बताया था आपको, स्टार्टिंग बताया था, दो स्फेरिकल मिरर, एक स्फेरिकल मिरर था उसको कर्व करते तो कर्व वाला रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो जाता था, लेकिन उस पर्टिकुलर मिरर को बोलते क्या है, स्फेरिकल मिरर बोलते हैं। ठीक है, और सबसे लास्ट क्वेश्चन, यानी आपको ट्वेल्व क्वेश्चन तक आपको अपने one word as a one word copy में नोट डाउन करने हैं, और यही नोट डाउन करने बहुत इंपॉर्टेंट है, सीबीएसई हर बार पूछता है इनको। ठीक है, name the two types of spherical mirror, देखो ये तो मैंने बताया थे आपको, concave mirror and convex mirror, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको देखना है। जब आप इनको देखोगे तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। ये हमने स्टार्टिंग में लेक्चर में बताया था कि टू टाइप्स के मिरर होते हैं, कौन-कौन से, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर। ठीक क्लास, तो आप एक बार रिवाइज कर लो, अच्छे से ध्यान रखो।